स्वागा थे आप सभी का इस वीडियो में, तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 36 गड़ GK के हम लोग जो है वीडियो सिरीज जो है स्टार्ट कर रहे हैं, जो आने वाले व्यापम के, PSC के, पुलिस के या किसी भी 36 गड़ से संबंदि जो भी एक्जाम होते है जिसमें 36 गड़ आपका syllabus में हैं, वो सारे एक्जाम के लिए ये आपका important पने वाला है, तो आज का हमारा पहला वीडियो जो है, वो हमारा रहेगा 36 गड़ का सामान्य परिचाए, इसके अलावा हम लोग 36 गड़ कब बना, कहां से बना, इसका जो पूरा detailing है, 36 गड़ का ना यहाँ पर कौन कौन से लोगों ने सासन किया, यह हम लोग 36 गड़ का हिस्टरी पढ़ेंगे, तो वहाँ पर जो detail में, या अभी के वीडियो के आगे आने वाले दिनों में जो वीडियो होंगे, उसमें हम लोग detail से पढ़ेंगे, ठीक है, तो आज का topic हम लोग चालू करते ह हमारा topic है आज का 36 गड़ का सामान्य परिचय, सामान्य परिचय तथा परिचय भी देखेंगे हम लोग इसमें, इसके अलावा हम लोग तथा इसका मान्चित्र भी हम लोग क्या करेंगे, बनाना सीखेंगे, ठीक है, कि 36 गड़ के 33 जिले कहां कहां परिच्थित हैं, और कितने कितने जिला के साथ वो सीमा साधा करते हैं, ये सारी हम लोग आज के वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है, तो अगर हम लोग 36 गड़ की बात करें, अगर इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करते हैं, तो य इस थापना में यह कौन से नंबर का राज्य है, यह 26 नंबर का राज्य है, जिसके इस थापना कब हुई थी, 1 नौंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश से अलग होकर हुआ था, अगर हम लोग इसके मात्री राज्य की बात करें, तो मात्री राज्य जैसे अभी कि मैंने आपको बता दिया कि हमारे 36 गड़ को जो था, वो पहले किसका हिस्सा था, मध्य प्रदेश का जो है क्या था, उस समय हिस्सा था, ठीक है, कितने जीलों को लेकर बना था यह पहले, जब हमारे 36 गड़ जीला 1 नौंबर सन 2000 को बना, तो उस समय जीलों की संच्या कितनी थी, 16, यह कोशन में कई बार कुछा जाता है, कि मध्य प्रदेश से कितने जीलों को लेकर 36 गड़ राज्य का गठन किया गया था, इसका उत्तर है, मध्य प्रदेश से 16 जीलों को जो है, अलग करकर 36 गड़ राज्य का गठन किया गया था, ठीक है, अब इसकी अगर राजधानी की बात करें तो इसकी जो राजधानी है, 36 गर की, आप सबको मालूम है कि नई राजधानी जो है हमारी कौन सी है? नवारायपूर, अटल नगर, ठीक है? एक तो आप बोल सकते हो, नया रायपूर है या अटल नगर, उसी को जो है, किस नाम से जाना जाता है? अटल विहारी वाचपाई के नाम पे जो है अटल नगर के नाम से जो है जाना जाता है तो 36 गड़ के राजधानी यह हो गई ठीक है चलिए कितना बेसिक चीज है हमारे 36 गड़ के बारे में तो अभी अगर हम लोग वर्तमान में अगर देखें वर्तमान इस थिती में ठीक है वर्तमान इस थिती में हमारे ठीक है पूरा डेटियल हम लोग बात में देखेंगे वर्तमान इस्थिती में अभी हम लोग अगर बात करें 36 गड़ में जीलों की संख्या कितनी है तो जीलों की संख्या कितनी है 33 है ठीक है अगर हम लोग बात करें संभाग कितने है तो अभी जो हमारे 36 गड़ में संभाग है वो कितने है पांच है, मतलब जैसे लोगों से मिलकर परिवार बनता है, परिवार से मिलकर घर बनता है, घर से मिलकर गाओं बनता है, गाओं से मिलकर जो है क्या बनता है, आपका ब्लॉग के तहसिल बनता है, ब्लॉग के तहसिल से मिलकर जो है क्या बनता है, जिला बनता है, जिले से मिलक संभाग बनता है, संभाग से, राजज, राजज, देश, इस तरीके से, महादीब, इस तरीके से जो सिस्टम चलता है न, उसी हिसाफ से हम लोग चलेंगे, तो हमारे 36 गड़ में भी जीलो की संख्या कितनी है, 33 है, कितने संभाग है, अगर हम लोग बोलें, तो अभी हमारे 36 में जो है, क्या है, पांच संभाग है, अगर हम लोग बात करें कि हमारा 36 गड़, जो है, कितने 6 तरफल में फैला हुआ है, तो 1,35,000, कई जगा आपको 199 दिखेगा, कई जगा आपको 192 जो है, दिखेगा, तो हम लोग 199 जो है, वर्ग किलोमेटर, जो है, मानकर चल रहे ह ठीक है, वर्टमान इस्थिति में, और अगर हम लोग 36 गड़ के जनगरना की बात करें, 2011 के अनुसार, तो हमारे 36 गड़ की जनसंख्या है, दो करोड 55 लाग के आसपास, यह हमारे 36 गड़ की जनसंख्या है, ठीक है, तो 2 करोड 55,45,198 इस तरीके से जो है, इसकी जनसंख्य है, तो 2011 के जनगरना की अनुसार है, यह अभी आपका 2011 के बाद जनगरना नहीं हुआ है, अगली जनगरना होगी, तो हो सकता है कि हम 3,5 करोड के आसपास 36 गड़ पहुंच जाए, ठीक है, और अगर पूरे भारत देश में, अगर हम लोग बोले, छेत्रफल के हिसाब से, ज पहले जकते, जनसंख्या में भारत में कितना प्रतिसा थी, या भारत में इस्थान क्या है, तो भारत में जो है, हमारा जो इस्थान है, जनसंख्या के मामले में, वो हम लोग 16 नंबर पर हैं, ठीक है, और पूरे भारत देश की जनसंख्या का जो है, दो दस मलव एक एक प् तो पूरे भारत देश का 4.11 प्रतिसत है, देखो, दोनों में 1.1 है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है, छेत्रफल बड़ा है, इसलिए यहाँ पर 4.11 आएगा, जनसेंक्या थोड़ा छोटा है, इसलिए 2.11 प्रतिसत जो है, आएगा, चलिए, अब हम लोग क्या करेंगे, इ पहला वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ इतना ही देखेंगे, आपको नेक्स वीडियो के आने से पहले, 36 गड़ का मैब जो बनाने जा रहा हूं, उसको आपको बार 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 प्रक्टिस करना है, कम से कम 10 से 15 बार उसको प्रक्टिस करना है, कि नीन में भी अगर आपको कोई उठा कर बोले कि कॉपी दे दे और पेन दे दे और बोले कि 36 गड़ का नक्सा 33 जोलो के हिसाब से बना के बताओ करके तो आपसे जो हो बिल्कुल जो है बनना चाहिए, इतना प्रक्टिस आप करेंगे, देखिए, 36 गड़ का भूगोल को सुरू करने का सिधा इतिहास पढ़ाना चालो कर देता, 36 गड़ का, जहां पर मैं बोलता, रतन, पूर, जगडल, पूर, यहां पर इस्थापना के, तुम मार, यह सब बोलूँगा, तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब आप एक बार 36 गड़ का जिगराफी पर लेंगे, लोके इस मैप के मार्ड़म से याद रहेगा, तो आप कभी भी एक्जाम में उसको नहीं भूलोंगे, और बहुत अच्छा आप करके आएंगे, चलिए, 36 गड़ का मैप आप ड्रॉ करना सीखे, देखिए, इस तरीके से लगभग एक्जेक्ट मैप नहीं बना सकते हम लोग, ठीक तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, एक मैप यहाँ पर आप ड्रॉ करेंगे, ठीक है, रफली मैप, आप इसको जितना रफली बनाएंगे, उतना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप जितना रफली बनाना चाहें, इसको जो है, बना सकते हैं, ठीक है, यह इस तरीके से, ठीक, चली, माल लेती हैं, हमारे 36 गड़ का मैप है, अब देखो ध्यान से, आपको पहले क्या करना है, यहां से इसको आपको इस तरीके से जॉइन कर देना है, ठीक है, यह आपका कौन सा हो जाएगा, सरगुजा संभाग हो जाएगा, पांच संभाग की मैंने बात की न, उसम लाइन, ठीक है, एक बाद फिर से आप वीडियो को वापिस करके देखिए, किस तरीके से मैंने खीचा है इसको, पहले जो है, मैंने क्या क्या है, देखिए, पहले जो है, क्या बलते हैं, एक लाइन, दो लाइन, और यहां से इसके बाद इसको जोड़ दिया मैंने, और फि तरीके से इस तीसरे वाले बक्से के सांद जो है मिलाएंगे ठीक है मिलाने के बाद इसी के नजदीक से आप जो है इस तरीके से मुरा हुआ जो है एक यहां पर रेखा जो है खीचेंगे ठीक है फिर यहां से आप इसको जॉइन करेंगे इस तरीके से फिर इसको जॉइन करें फिर यहां पर आप एक थोड़ा दूर में दो, फिर यह पास में तीन, तीन रेखा आप यहां पर और इस तरीके से खीचेंगे, ठीक है, यह आपका बिलासपुर संभाग बन गया, ठीक, इसके बाद आपको यहीं से क्या करना है, इस तरीके से जो है थोड़ा सा टेढ़ा रहा करते हुए, यहां से इसको जोइन करना है, और इसमें जो है, कुल आपको तीन लाइने खीचनी है, तीन, ठीक है, एक, दो, तीन, इस तरीके से, ठीक है, फिर आपको क्या करना है, उपर का एक और नीचे के एक को छोड़ कर दोनों के बीच से जो है, इस तरीके से यहा तो यह राएगा अभी कौन सा जीला है मैं भी बताऊंगा फिलाल आप इतना जह अच्छे से जह है करिएगा पर इसके बाद हमें क्या करना है देखिए यही confirm हमें क्या करना है इसको जो है यहांसे इस तरीके से जोड़ा देना है थीक यह थोड़ा से और नीचे हो बाता है त ठीक है, थोड़ा सा, तो इसका, यह जो, अचलो, color का pen change करते हैं, यहां से जो बना है, यहां पर जो मुड़ा हुआ है, यहां से आपको जोड़ना है, ठीक है, यह जो मुड़ा हुआ है, उसके थोड़े नीचे से आपको क्या करना है, इसको जोड़ना है, फिर आपको क्या कर आपसे बार-बार mistake हो सकता है, इसके पहले वाले बीच से आप क्या करेंगे, इसको जोडेंगे, फिर यहां से आप इसको जोडेंगे इस तरीके से, फिर आप यहां से एक रेखा खीचेंगे, यहां जाएगा यह रेखा, और फिर यहां से आप इस तरीके से एक रेखा खीचे ठीक है बार बार प्रैक्टिस करिएगा तभी आपसे बनेगा फिर इसके बाद कलर जो है मैं चेंज कर देता हूं नीला हरा ले लेता हूं यहां पर आपको इस तरीके से एक खीचना है यहां से एक जो है आपको यहां पर एक बॉक्स बनाना है इस बॉक्स को यहां से ऐसे जो यह जो मुड़ा हुआ है, इसको यहां से एक बार और जो है, आप जोड़ देंगे, ठीक है, तो यह वाला हिस्सा आपका पूरा बसतर संभाग हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया होगा आपको, अब चले, जिले का नामकरण जो है करते हैं, यहां पर बस आपको एक और रेख चिर्मिरी और भरतपूर, ठीक है, यह आ जाएगा, फिर इसके बाद यह आएगा आपका कोरिया, ठीक है, कोरिया के बाजू में है, यहां पर आपका सूरजपूर, यहां पर है आपका बलरामपूर, यहां है आपका सरगुजा, यहां है आपका जसपूर, तो यह सब के सब तो आपके कौनसे संभाग हो गया, ये आपका सरगुजा संभाग हो गया, ठीक है, पांच संभागों में बटा है के नहीं, तो कितने जीले हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, छै जीलों से मिलकर जो है, आपका क्या बना हुआ है, सरगुजा संभाग जो है, बना हु फिर नीचे आते हैं, नीचे आएंगे तो यह जो छोटा सा आपको दीख रहा है न, यह है आपका गौरेला पेंडरा मरवाही, जीपीम, ठीक है, यह है आपका कोरबा, जो कि अभी 36 गड़ का 33 जिलो के हिसाब से जो है, सबसे बड़ा जीला है, फिर यह है हमारा राइगर, ठ आपको सक्ती, सक्ती के बाजू में मिलेगा जांजगीर चापा, जांजगीर चापा के साइड में आपको मिलेगा बिलासपूर, बिलासपूर के नीचे यहाँ पर आपको मिल जाएगा मुंगेली, ठीक, मुंगेली के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा कबीरधाम या कवरध फिर यहां पर मिलेगा आपको इसके जस्ट नीचे खेरागर केसी जी खेरागर छुई खधान गंड़ाई फिर इसके नीचे आपको मिलेगा यहां पर राजनन गाउं फिर इसके नीचे आपको मिलेगा मुहला मानपूर अंबागर चौंकी फिर यहां उपर में आपको क्या मि जिलेगा बालोद, तो ये वाला जो हिस्सा है, ये आपका कौन से संभाग के अंतरगत आता है, दूर्ग संभाग के अंतरगत आता है, कितने जिले हो गए, एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, साथ जिले जो हो गए, जिसका मुख्याले क्या है, दूर्ग है, और ये वाला बीच वाला जो हिस्सा है न, ये आपका कौन से संभाग में आता है, बिलासपूर संभाग में, कितने जीले हैं देख लो, अच्छा ये वाल एक और छुड़िया न, यहाँ पर आपका सारंगड भी है, सारंगड भी आपका कहां आता है, बिलासपूर संभाग में ही आता है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और मुंगेली को मिलाकर आठ, आठ जीलेहे से मिलकर आपका बना हुआ है, और इसका मुख्याले कहा है, इसका मुख्याले जो है आपका बिलासपूर ही है, ठीक है, तो ये जो आपको दिख रहा है सारंगड ये पूरा आपका बिलास अब देखे, सारंगड के बाजू में जस्ट आपको मिलेगा, अच्छा, दुनों कलर पे एक देसे हो जा रहे हैं, चलो, कलर को चेंज करते हैं, कुछ, अलग हट के देखते हैं, ये लो कलर लेके देखते हैं, दीखेगा तो, चलो, यहाँ पर है हमारा बलोदा बजार, ठीक ह फिर ये वाला है हमारा महासमून, ये वाला है हमारा गरिया बन, और ये है हमारा धमतरी, ठीक है, कितने जीले हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच जीलों से जो है मिलकर हमारा कौन बना हुआ है, रायपूर संभाग, ठीक है, रायपूर संभाग में कितने जीले हो पांच और रायपूर संग भाग का जो मुख्यालय है ये आपका रायपूर ही है ठीक है चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं ये जो छोटा साब को दीख रहा है ये आपका है कुंडा गाउं ठीक है केडी लिग गया हूं उसको में कुंडा गाउं फिर ये उपर वाला कौन है आपका कांकेर ये है आपका नारायपूर नारायपूर के नीचे में आपको मिलेगा बिजापूर फिर ये वाला आपका मिलेगा बस्तर ठीक है ये है आपका दंतेवाड़ा और नीचे में लास्ट में आपको मिलेगा यहां पर सुकमा तो कितने हो गए देखिए अच्छ अलग-अलग दीखेगा डिफ्रेंस दीखेगा ब्लैक तलर ले लेता हूं चलिए इसको जॉइन कर देते हैं ठीक चलिए अब आते हैं हम लोग ये कौन सा था ये कांकेर ठीक है कांकेर के नीचे नारायनपूर नारायनपूर के नीचे आपका बीजापूर बीचो बीच आपका दन्तेवाडा लास्ट में है आपका सुकुमा ये है आपका बस्तर और ये है आपका कुंडा गाउं ठीक है तो कुल 35 ज संभाग के अंतरगात आता है कितने जीले हैं एक दो तीन चार पांच छे और साथ जब तक नवीन जीलों का गठन नहीं हुआ था तब तक है सबसे बड़ा छेत्रफल और सबसे जादा जीलों वाला संभाग कौन सा था आपका बस्तर ही था लेकिन अब छेत्रफल के हिसाब से देखिए अब इसकी स्पैसिलिटी बता देता हूं चली पहले इसका मुख्याले देख लेते हैं इसका जो मुख्याले है यह आपका जगदलपूर है ठीक है इसका मुख्याले क्या है आपका जगदलपूर तो जोड़के देखते हैं बाद सरगुजा में कितने जीले हो गए आठ आठ और अथचे चौँदा और स दूरग में कितने हो गए? आप प्रेक्टिस जो है करना है त भी आप क्या कर सकते हैं मैप को जो है आच्छे से याद कर सकते हैं ठीग है चलिए, अब देखे, सबसे जादा जीलों को च्छूने वाला, मतलब सबसे जादा जीलों को इसपर्स करने वाला, ठीक है, कौन सा है आपका कोर्बा जीला, इसके पहले ये जो ओनर है, ये जो सम्मान है, ये किसके पास था, बलोदा बजार के पास था, लेकिन अब सबसे जा जांदगीर चापा, बिलासपूर, गौरेला पेंटर मरवाही, मनेंदरगर चिर्मिरी, कोरिया, सूरजपूर, असर गुजा, कुल कितने होगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, नौ जीले जो है, क्या कर रहे हैं, इसको जो है, सपर्स जो है, कर रहे हैं अब देखिए, हर संभाग की अपनी-पनी इस्पेसिलिटी है, जैसे सबसे पहले जो है, 1862 में कौन सा संभाग बना था, आपका रायपूर संभाग जो है, बनाए गया था, ठीक है, फिर उसके बाद 1956 में जो है, कौन बना आपका बिलासपूर संभाग बना, ठीक है, फिर उसके बाद जो है, 1981 में आपका बस्तर संभाग बना, ठीक है, फिर उसके बाद 1 अप्रेल 2008 को जो है, आपका जो है, क्या बोलते हैं, सरगुजा संभाग बना, ठीक है, फिर 15 अगस्त 2013 को घोशना हुआ, और सितंबर 2013 को जो है, आपका सबसे नमिनितम संभाग जो है, कौन सा दूर्ग बना, ठीक है, अब इनकी और स्पेशल बाती क्या है, सबसे जो नमिनितम है, ठीक है, सबसे नमिनितम संभाग कौन सा है, आपका दूर्ग है, छेत्रफल के हिसाब से छोटा भी है, और सबसे नमिनितम है, बस्तर संभाग की सबसे बड़ी स्पेसिलेटी क्या है, स सबसे पुराना संभाग है, ठीक है, सरगुजा संभाग की स्पेसिलिटी क्या है, यह आपका जो है, एक तरीक से बोल सकते है, रियासतों से मिलकर बना हुआ है, विलासपूर क्या है, यह आपका जनसंख्या के मामले में, जो है, जनसंख्या में क्या है, सबसे बड़ा है, ठी तो ये आपको इतना چीजे क्या करनी हैं, आपको ध्यान में रखनी हैn, तो अगली class से पहले आपको क्या करना है, ये पूरे map को एकदम अच्छे से आपको क्या कर लेना है, इसको तैयार करना है, ताकि आपका पूरा का location भी आपको एकदम clear रहे. ठीक है, मैं जितने जीलों की बात कर रहा हूँ, वो सारे जीले आपके mind में exact जो है, क्या होने चाहिए, छपे हुए होने चाहिए, कौन सा जीला कहां पर है, कितने जीलों को इसपर्स करता है, और ये जो पूरा map है न, ये आपका एक मिनेट के अंदर में आपसे बन जाना चा करेंगे, फिर एक-एक संभाग को पढ़ेंगे, फिर एक-एक जीलो को पढ़ेंगे, उस जीले की स्पेसिलिटी क्या है, उसको हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक आप इतना प्रक्टिस करके रखिए.